चलो कैसे हो मेरे लाडलो, बिल्कुल क्लास आपकी स्टार्ट हो चुकी है और जैसा कि आपको पता है गद्य की विधाएं जहां से सबसे ज्यादा प्रश्न पूछे जाते हैं, ये वाला टॉपिक आपका चल रहा है। अभी यहाँ पर होली की वजह से दो तीन छुट्टियां आपकी हो गई थी और क्लासें अभी रंग पंचमी की और छुट्टी रहेगी, बाकी क्लासें आपकी कंटिन्यू चलती रहेंगी। चलो तो यहाँ पर आज हम देखते हैं कि आखिर गद्य की विधाओं में और कौन कौन से प्रश्न हैं जो आपकी परीक्षाओं में पूछे जाते हैं। तो सबसे पहले एक बार यहाँ पर वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए। जितने भी बच्चे यहाँ पर लाइव देख रहे हैं सभी बच्चे यहाँ पर लाइक और शेयर जरूर करें, क्योंकि आज के क्वेश्चन थोड़े हार्ड हैं। जैसे यहाँ पर सेट एग्जाम जो बच्चे देने वाले हैं तो सेट एग्जाम के भी यहाँ पर क्वेश्चन कुछ हैं इसमें, या आप लोग यहाँ पर टीजीटी पीजीटी दे रहे हो या कोई भी एग्जाम वर्ग दो दे रहे हो, तो बेटा सबके क्वेश्चन आप मिक्सअप में हैं। तो आपको एक तो मजा आने वाला है, नए क्वेश्चंस आपको मिलने वाले हैं, थोड़े डेप्थ में मिलने वाले हैं, तो थोड़ा दिमाग भी लगाना पड़ेगा आप लोगों को। सबसे पहले यहां पर देखना, आपको जो बिंदु दिया हुआ है पहले तो यहां पर समझ लो कि क्या दिया हुआ है, भारतेंदु युग के प्रमुख निबंधकार कौन है। अब आपको यहां पर पता होना चाहिए कि जो भारतेंदु युग है इसके यहां पर निबंधकार कौन है। तो सबसे पहले यहां पर आपसे पूछा गया है कि भाई साहब निबंधकार कौन है, तो देखो पदम सिंह शर्मा। अब ये तो हो नहीं सकते क्योंकि आपने यहाँ पे देखा होगा पदम सिंह शर्मा की अगर हम बात करें तो ये संस्मरण के लिए जाने जाते हैं, जिन्होंने यहाँ पे पदम पराग नामक एक रचना भी लिखी थी। तो ये तो खत्म हो गया। अब अपने पास तीन बचे। अब जैसे ही अपने पास तीन बचे हुए हैं, एक और यहाँ पे समझ लेते हैं कि भाई साहब श्याम बिहारी मिश्र यहाँ पे होंगे नहीं। अब दो खत्म हो गए, अब बचे कितने अपने पास, दो बचे। कितने बचे भैया, दो। तो काशीनाथ खत्री और राधाचरण गोस्वामी दोनों ही यहाँ पे किसमें आते हैं, तो भारतेंदु युग के निबंधकार हैं। किसके हैं, भारतेंदु युग के निबंधकार हैं। अब जब आपसे पूछा गया है कि मान लो आपसे यहां पर पूछ लिया जाए कि भारतेंदु युग के निबंधकार कौन हैं, तो यहां पर भारतेंदु युग के जो निबंधकार हैं, भारतेंदु युग के जो यहाँ पर निबंधकार हैं उनको यहाँ पर समझना आप लोग कितने यहाँ पर निबंधकार हैं इसमें। तो सबसे पहले आप लोगों ने यहाँ पे देखा होगा एक व्यक्ति आते हैं, राधाचरण गोस्वामी आते हैं, एक खत्री साहब आते हैं, खत्री साहब के साथ मिलके और भी बहुत सारे लोग आते हैं। जैसा कि आप लोगों ने यहाँ पे ठाकुर जगमोहन सिंह का नाम सुना होगा। तो एक तो कौन हो गए लाडलो, ठाकुर जगमोहन। कौन हो गए आपके, जगमोहन। अच्छा फिर तो यहाँ पर आप लोगों ने प्रेम घन भी सुना होगा, हाँ बद्री नारायण चौधरी, तो इनको प्रेम घन कहा जाता है। क्या कहा जाता है, प्रेम घन कहा जाता है। इसके बाद यहाँ पर एक प्रताप नारायण मिश्र भी हैं। कौन है आपके, तो प्रताप नारायण मिश्र भी हैं, ये भी आपके किस युग में आते हैं, भारतेंदु युग में आते हैं। तो जब भी यहाँ पर कोई भी आपको प्रश्न दिया जाएगा, आप यहाँ पे कह सकते हो कि काशीनाथ खत्री, इसके बाद राधाचरण गोस्वामी, ठाकुर जगमोहन, इसके बाद यहाँ पे प्रेमघन और यहाँ पे आपके प्रताप नारायण मिश्र, ये सब आपके किसमें जाते हैं, भारतेंदु युग में जाते हैं। यहाँ तक आपको यहाँ पे चीजें समझ में आ चुकी होंगी। अंबिकादत्त व्यास बेटा इसी में आते हैं, अंबिकादत्त व्यास, राधा कृष्ण दास। तो अंबिकादत्त व्यास और राधा कृष्ण दास ये भी आपके भारतेंदु युग के ही कवि हैं, बिल्कुल। तो यहाँ पे आपका दो और चार दोनों हो जाएगा, मतलब आंसर कौन सा होगा, सी। चलो एक बार वीडियो को लाइक और शेयर कर दो। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अच्छे प्रश्न तो अभी आना शेष है, ये तो केवल शुरुआत है। अब देखना इस प्रश्न को यहाँ पर आप लोग प्री में भी गलत करके आए थे और आप लोग यहाँ पर मेंस में भी गलत करके आए थे। आप लोग इस क्वेश्चन को ईएमआरएस में भी गलत करके आए थे क्योंकि वहां पर जो मामला था वो अलग था, ठीक है। चलो कोई दिक्कत नहीं है बेटा। महिला सुपरवाइजर की एमसीक्यू क्लास कितने बजे लगती है बाल विकास की? बेटा मंडे से रहेगी सात बजे, ठीक है। हाँ मैना जी क्या पूछ रहे हैं भैया, एप्लीकेशन पे क्लास बेटा तीन बजे कल रहेगी, ठीक है। हाँ और बताएं, चलो हो गया। अब यहाँ पे देखो आपको जो प्रश्न दिया हुआ है इसको मैं बोल तो रहा हूं, यहाँ पे जितने ही बच्चे हैं हर बच्चा इस प्रश्न को गलत करेगा, देख लेना अभी। अभी आपको दो मिनट में समझ में आ जाएगा क्यों गलत करेंगे। देखो यहाँ पे 90% बच्चों का तो आंसर कुछ लोगों का ए आ गया होगा। पूछो क्यों? क्योंकि भाई साहब जब भी ऐसी बात हो तो रामचंद्र शुक्ल हम लगा ही देते हैं, चाहे प्रश्न आए या ना आए, आंसर आपका सीधा क्या हो जाता है, रामचंद्र शुक्ल हो जाता है, ठीक है। हाँ बिल्कुल बेटा, मास्टर कैडर के लिए भी ये क्लास आपकी रहने वाली है। सबसे पहले यहाँ पर देखना क्वेश्चन आपको क्या दिया हुआ है, तो क्वेश्चन की यहाँ पे हम बात करते हैं कि यहाँ पर जितनी सफलता भारतेंदु युग के लेखकों को निबंध रचना में मिली थी, यहाँ पे उतनी कविता और नाटक में नहीं मिली थी। मतलब यहाँ पे जितनी प्रोग्रेस उनकी यहाँ पे किसमें हुई थी भाई साहब, निबंध रचना में हुई थी, उतनी प्रोग्रेस उनकी यहाँ पे कविता और नाटक में नहीं हुई थी। ये कथन यहाँ पर किस कवि का है, किस लेखक का है, तो मैं यहाँ पे आपको बता देता हूं कि रामचंद्र शुक्ल का ये कथन नहीं है जो आप लोग यहाँ पे गलत करके आए थे इस प्रश्न को। तो पहला कंसेप्ट तो आपका यही खत्म हो गया, जो घमंड था हम लोगों का इसलिए खत्म हो गया कि रामचंद्र शुक्ल हम लगा के आए थे। और जो थोड़े धुरंधर वाले थे उन्होंने दिमाग लगाया कि भैया नहीं तो ये हो सकते हैं हजारी प्रसाद, तो ये भी नहीं हो सकते क्योंकि यहाँ पे नाटक और कविता में आपको यहाँ पर क्या है प्रोग्रेस नहीं मिली है। मतलब यहाँ पर सीधा सीधा याद रखना निबंध में ज्यादा यहाँ पे क्या मिली है भैया, तो प्रोग्रेस मिली है, सफलता मिली है। तो ये कहने वाले एक ही थे जिनका नाम था रामविलास शर्मा। कौन थे आपके? <clears throat> तो यहाँ पे आपको याद रखना है एक रामविलास शर्मा है जो मार्क्सवादी आलोचक भी माने जाते हैं। अगर प्रश्न आता है तो इनको मार्क्सवादी आलोचक भी कहा जाता है। इसके बाद यहाँ पर याद रखना आपसे आगे जो कथन आएंगे, जैसे रामचंद्र शुक्ल आप लगा सकते हो जब आपको कुछ ना पता हो, लेकिन इस फैक्ट को तो आप लोग कहीं चिपका लो अपनी कॉपी में और ये पूछा ही जाएगा तो आंसर आपका क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा। चलो आगे बढ़े।
बिल्कुल भैया, राम राम सभी को। हाँ सिंगरौली से, ठीक है, गलत हो गया। हाँ तुम गलती करते कहाँ हो, गलती हो जाती है। बोला सर ये तो पता है, हाँ हम देर करते नहीं, देर हो जाती है, वही वाला मामला है। चलो बेटा लाइव क्लास रहेंगी ये सारी क्लासें, ठीक है। अब देखना इस प्रश्न का उत्तर बेटा हर बच्चे का आना चाहिए, क्योंकि संस्कृति के चार अध्याय, और आपको पता है भाई साहब संस्कृति के चार अध्याय दिनकर की ये कृति मानी जाती है। और यहाँ पे तो दिनकर ने रविंद्रनाथ टैगोर और मोहम्मद इकबाल को आख्यायित किया था राष्ट्रीय कवि के रूप में, नवोत्थान के कवि के रूप में, भारतीय कवि के रूप में, या यहाँ पे सामाजिक संस्कृति कवि के रूप में। तो भाई साहब यहाँ पर संस्कृति के जो चार अध्याय आपकी रचना मानी जाती है, अगर हम इसकी बात करें तो यहाँ पे दिनकर जी ने क्या किया था, रविन्द्रनाथ टैगोर जी थे आपके और मोहम्मद यहाँ पे इकबाल थे, इनको यहाँ पर बोला कि भाई साहब सुनो, आप यहाँ पे नवोत्थान के कवि के रूप में यहाँ पे फेमस हो जाओगे। तो यहाँ पे सीधा सीधा याद रखना, तो इन्होंने दिनकर जी ने क्या किया था, नवोत्थान के कवि के रूप में यहाँ पर इनको क्या किया था भाई साहब, आख्यायित किया था। इस प्रश्न को आप लोग यहाँ पे लिख लो बेटा, ठीक है। हाँ ठीक है। <laughs> ये बेटा यहाँ पे निबंध माना जाता है संस्कृति के चार अध्याय, जिसके लिए यहाँ पे साहित्य अकादमी पुरस्कार भी मिला था उनसठ में। तो उन्नीस सौ उनसठ में यहाँ पे साहित्य अकादमी पुरस्कार भी यहाँ पे किसको मिला था भाई साहब, तो दिनकर जी को मिला था। ये क्वेश्चन भी कई बार आ चुका है, ठीक है। हाँ बिल्कुल बेटा। <laughs> भारतीय संस्कृति का एक सर्वेक्षण भी है, ठीक है। हाँ ये रचना बेटा 1946 में लिखी गई थी और भारतीय संस्कृति का जो सर्वेक्षण है वो यहाँ पर आपको इसी रचना में मिलता है। और इसके लिए 1946 में लिखी गई रचना के लिए उन्नीस सौ उनसठ में उनको क्या मिला था, तो साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला था। ये सारी चीजें आपको यहाँ पर याद रखनी है। तो आंसर क्या हो जाएगा आपका, बी हो जाएगा, नवोत्थान। तो नए उत्थान के कवि के रूप में यहाँ पर इनको माना गया था। अगला देखना, पंडित <clears throat> प्रताप नारायण मिश्र और यहाँ पे पंडित बालकृष्ण भट्ट ने हिंदी गद्य साहित्य में वही काम किया जो अंग्रेजी गद्य साहित्य में एडिसन और स्टीन ने किया था। इस क्वेश्चन को पहले छाप लो, जितने भी बच्चे हैं छाप लो, चाहे आप सेट का पेपर देने जा रहे हो या फिर आप किसी भी लेवल का पेपर देने जा रहे हो, अगर कथन में कोई प्रश्न आएगा तो यही आएगा बेटा, ठीक है। हाँ सबको प्रॉपर दिख रहा है, एक बार कंफर्म कर दें बेटा आप लोग। हाँ <laughs> चलो प्रॉपर दिख रहा है सभी को बेटा।
चलो हो गया, हाँ बताइएगा, ठीक है बेटा, एक बार वीडियो को लाइक और शेयर कर दो आप लोग। हाँ, ये बेटा प्रश्न यहाँ पे कई बार आपसे पूछा भी गया है, तो यहाँ पर याद रखना अगर ऐसा कंसेप्ट जब भी आए कथन किसका है, तो जो काम यहाँ पे प्रताप नारायण मिश्र और यहाँ पे आपके बालकृष्ण भट्ट ने किया था किसमें भाई साहब, हिंदी गद्य में, वही काम अंग्रेजी में यहाँ पर किसने किया था, तो आपके एक एडिशन थे और एक यहाँ पे स्टीन थे, तो ये काम यहाँ पे किया था। ये कथन किसका है भाई साहब, तो सीधा सीधा आप लोग रट लो इस क्वेश्चन को कि जब भी ऐसा प्रश्न आएगा कौन आएंगे आपके, रामचंद्र शुक्ल आएंगे। कौन आपके आएंगे, तो रामचंद्र शुक्ल आएंगे। ये सीधा सीधा आप लोग यहाँ पे याद रखिएगा, क्लियर है बात। अगला प्रश्न यहाँ पर, और जितने भी वर्ग दो वाले बच्चे हैं भाई सब सुन लो, जिनका यहाँ पर टीजीटी का अगर पेपर है, इस प्रश्न को छाप ले जाना, क्योंकि ये प्रश्न आपको यहाँ पर आंख बंद करके भी लगाओगे तो भी आंसर आपका आएगा। और वो क्यों आएगा समझना, क्योंकि यहाँ पे पूछा है प्रश्न के कुट्टी चातन यहाँ पे नाम से किस लेखक ने निबंध लिखे, तो आपसे यहाँ पर पूछा है कुट्टी चातन के नाम से यहाँ पर किस लेखक ने निबंध लिखे थे, तो आपको यहाँ पे सीधा सीधा याद रखना है कि भाई साहब कौन थे, क्या थे, कैसे थे। तो मैं आपको यहाँ पे सीधा सीधा बता दूं, कुट्टी चातन के नाम से यहाँ पर एक व्यक्ति आते हैं सच्चिदानंद हीरानंद वात्सायन अज्ञेय। तो सच्चिदानंद हीरानंद वात्सायन अज्ञेय जी आते हैं, ये यहाँ पर क्या लिखते हैं, कुट्टी चातन के नाम से यहाँ पर निबंध लिखते हैं या यहाँ पर रचना लिखते हैं। अब बात आती है इनकी रचना आती कुट्टी चातन उपनाम से इन्होंने रचना लिखी थी, जिसमें एक सबरंग आती है और एक आती है यहाँ पर राग। तो सबरंग और राग यहाँ पर इन्होंने क्या लिखे थे, दो निबंध लिखे थे, या यहाँ पे कह सकते हैं निबंध संग्रह लिखे थे। वो किसके नाम से लिखे थे, कुट्टी चातन के नाम से लिखे थे। इसके बाद यहाँ पे आपसे पूछे जाएंगे तो सर इनकी रचनाएं कौन कौन सी हैं, तो मैं आपको बता देता हूं। इनकी रचनाओं की बात करें तो एक त्रिशंकु आप लोगों ने सुना होगा, सबरंग और कुछ राग, ये भी आप लोगों ने सुना होगा। इसके बाद यहाँ पर लिखी कागद कोरे, ये मोस्ट इंपोर्टेंट रचना है कि भैया लिखी कागद कोरे। इसके बाद यहाँ पे युग संधियों पर, ये भी इनकी एक रचना आ चुकी है। तो आपको यहाँ पे सीधा सीधा याद रखना है इनकी जो रचना है, जैसे छाया का जंगल, आप लोगों ने रचना कई बार सुनी होगी भाई साहब कि छाया का जंगल, ये रचना कई बार आ चुकी है इनकी। किसका भैया, छाया का जंगल रचना इनकी कई बार आ चुकी है। धार और किनारे रचना भी कई बार आ चुकी है। तो यहां पर एक आती है धार और किनारे, धार और किनारे। तो आप लोगों को यहां पर याद रखना है जो सच्चिदानंद हीरानंद वात्सायन है, ये इनके निबंध माने जाते हैं। तो इनके अगर निबंध और भी लिखें, ये सब यहाँ पर क्या है, इनके निबंध हैं लाडलो, क्या है, निबंध है। लेकिन आपसे पूछा जाएगा कि सर यहाँ पर जो कुट्टी चातन है, जो कुट्टी चातन है, तो कुट्टी चातन के नाम से जो यहाँ पे निबंध लिखे थे इन्होंने कौन से लिखे थे, समझना। इन्होंने यहाँ पे लिखा था सबरंग, कौन सा लिखा था, एक सबरंग निबंध लिखा था। और एक यहाँ पे आपसे पूछा जाएगा तो आप लोग यहाँ पे सीधा सीधा याद रखना, एक आपसे पूछा जाएगा राग। ये दो निबंध यहाँ पे इन्होंने कुट्टी चातन के नाम से लिखे थे लाडलो। किसके नाम से? कुट्टी चातन के नाम से। क्लियर है? ये निबंध संग्रह इनके माने जाते हैं। बाकी यहाँ पे इनके निबंध बहुत सारे हैं, सब रंग और कुछ राग। इसके बाद यहाँ पे त्रिशंकु, तो इसको आप लोग यहाँ पे याद रखना त्रिशंकु। त्रिशंकु की डेट भी आपसे कई बार पूछी गई है, तो त्रिशंकु की अगर डेट पूछी जाएगी तो भाई साहब कह सकते हैं 1945 है। कितनी है? 1945 है। तो आप यहाँ पे डायरेक्टली इसका आंसर लगा सकते हैं। क्लियर है बात? चलो भाई साहब आप लोग नोट डाउन कर लो, और जितने भी लाडले और लाडलियां देख रहे हैं एक बार वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। में बेटा तीन बजे से रहेगी ये बेटा, यहां पर याद रखना इसमें आपके सारे एग्जाम्स कवर हैं बिल्कुल। मतलब आप यहां पर मैं बता दूं, जो भी बच्चे जैसे वर्ग दो वाले बच्चे हैं थोड़े क्वेश्चन इसमें टफ लग रहे होंगे, लेकिन सेट वालों को, नेट वालों को आसान लग रहे होंगे, पीजीटी वालों को आसान लग रहे होंगे। तो देखो यहां पर याद रखना आपको भी वो लेवल मिल जाएगा, ठीक है। हाँ, सब बच्चे यहाँ पर याद रखना इन क्वेश्चनों को जो आपको बताऊं कि भैया ये बच्चे इसको नोट डाउन कर लो, छाप लो, मतलब उसको आप लोग लिख लेना। आगे बढ़ते हैं। अगला यहाँ पे दिया गया है कि श्रद्धा भक्ति निबंध के अनुसार असत्य कथन कौन सा है। अब देखो पहले तो निबंध दिया है श्रद्धा भक्ति, तो इसके अनुसार आपसे अशुद्ध पूछा है कौन सा है, बताइएगा। हाँ बहुत बढ़िया। पहले तो ये बताओ यहां पर ये जो निबंध है वो किसका है, समझना। आपको यहां पर दिया गया श्रद्धा भक्ति जो यहां पर निबंध है ये किसका है, तो रामचंद्र शुक्ल का है। किसका है बेटा? रामचंद्र शुक्ल का है। और रामचंद्र शुक्ल की बात करें तो यहाँ पे चिंतामणि का जो भाग वन है उससे यहाँ पर लिया गया है। आपसे यहाँ पर पूछा जाएगा कि इसमें यहाँ पर क्या असत्य है, तो श्रद्धा की बात करें, श्रद्धा का व्यापार स्थल विस्तृत है, प्रेम का एकांत, बिल्कुल सही है। अब यहाँ पे असत्य पूछा दे तो ठीक है, प्रेम का कारण बहुत कुछ अनिर्दिष्ट व अज्ञात होता है, पर श्रद्धा का कारण निर्दिष्ट व ज्ञात है। तो प्रेम का कारण बहुत कुछ यहाँ पे अज्ञात होता है, लेकिन श्रद्धा का क्या है, ज्ञात है। ये भी बिल्कुल सही है भैया। श्रद्धा एकमात्र अपने अनुभव पर निर्भर रहती है, पर प्रेम अपनी सामाजिक विशेषताओं के कारण दूसरों के अनुभव पर। तो भाई साहब याद रखना ये आपका क्या हो जाएगा, सीधा सीधा गलत हो जाएगा। क्यों, कैसे, समझना। यहां पर उन्होंने कहा था कि श्रद्धा और प्रेम के योग का नाम भक्ति है, तो यहां पर श्रद्धा एकमात्र अपने अनुभव पर निर्भर रहती है, पर प्रेम अपनी सामाजिक विशेषताओं के कारण दूसरों के अनुभव पर नहीं। भैया ये गलत है। तो यहां पर आपका गलत कौन सा है भाई साहब, तीसरा वाला। सही कौन से हैं, तीनों। उसमें पूछा क्या है गलत, तो आंसर आपका कौन सा हो जाएगा, सी हो जाएगा। कौन सा हो जाएगा, सी। ठीक है। एप्लीकेशन में बेटा तीन बजे क्लास रहेगी कल से। हाँ होली की छुट्टियां थी, मैं आपको बता दूं, कल से आपके तीन बज के पांच मिनट पे एप्लीकेशन पे क्लास रहेगी। चलो आगे बढ़ते हैं। अब यहां से सारे प्रश्न बेटा वर्ग दो वालों के हैं।
जो टीजीटी वाले बच्चे हैं, समझना। अब यहाँ पर समझना, सबसे पहले आपको दिया हुआ है कि यहाँ पर झबरा कुत्ता, सुना हुआ आप लोगों ने? हाँ सर ये कहां से आ गया? इसका आंसर हर बच्चे का आना चाहिए अगर यहाँ पे आप लोगों ने अपडेटेड प्रश्न पढ़े होंगे तो, ठीक है। हाँ समझना, आपको दिया हुआ है यहाँ पे कि झबरा कुत्ता प्रेमचंद की किस कहानी का पात्र है। तो झबरा कुत्ता की अगर हम बात करें तो यहाँ पे सीधा सीधा याद रखना, आपने पूस की रात एक यहाँ पे रचना पढ़ी होगी, तो पूस की रात में यहाँ पर क्या एक कहानी है, किसकी है? प्रेमचंद जी की। किसकी है लो? तो याद रखना आप लोगों ने पढ़ा होगा पूस की रात। पूस की जो रात है वो यहाँ पर किसकी मानी जाती है? तो प्रेमचंद की एक कहानी मानी जाती है, जिसमें यहाँ पर आप लोगों ने देखा होगा, जिसमें यहाँ पर पात्र भी होते हैं। एक होता है हल्कू, आप लोगों ने सुना होगा, एक यहाँ पर मुन्नी आप लोगों ने सुना होगा। तो हल्कू और मुन्नी होते हैं, लेकिन आपसे यहाँ पर पूछा जाएगा कि भाई साहब और कौन कौन पात्र है, तो यहाँ पर झबरा कुत्ता भी इसी में आता है। तो आपका जो आंसर होगा वो क्या हो जाएगा? सीधा सीधा वो हो जाएगा आपका बी हो जाएगा। क्या हो जाएगा लाडलो? बी हो जाएगा। क्लियर है बात? हाँ, धीशु अलग बात है बेटा। हाँ चलो बिल्कुल बेटा, यहां पर आपकी होली की छुट्टियां थी और कल से आपकी क्लासें बिल्कुल यहां पे लगेगी और रंग पंचमी की और छुट्टी रहेगी आपकी, ठीक है जी। चलो देखना, अब आपको यहां पर दिया हुआ है अगला प्रश्न, यहां पर समझना बेटा, धीशु कफन का है। अगर धीशु आपसे पूछा जाएगा तो वो आपका यहाँ पे कफन का है, ठीक है। हाँ, जिस दिन नोटिफिकेशन आएगा उसके बाद मॉडल पेपर एप्लीकेशन पे ही करवाए जाएंगे, आपको तनाव लेने की आवश्यकता नहीं है आप लोगों को, ठीक है। जिस दिन आपका नोटिफिकेशन आएगा, जैसे वर्ग एक में मॉडल पेपर करवाए थे वैसे ही आपको मैं करवाऊंगा, लेकिन नोटिफिकेशन के बाद। अभी तो आप सब लोग पहले प्रैक्टिस कर लो, देख तो लो भैया कित, किसमें कितना है दम, क्योंकि यहाँ पर जब क्वेश्चन सामने आएंगे तो फिर यहाँ पे पता चलता है कि हमारी तैयारी कितनी है। देखना, प्रकाशन वर्ष के अनुसार निम्नलिखित कहानियों का सही अनुक्रम क्या होगा। अब आपको कहानियों का अनुक्रम बताना है तो पहले तो यहाँ पर इसके लिए आपको क्या पता होना चाहिए, सारी कहानियों का पता होना चाहिए कि भाई साहब यहाँ पर ये कहानियां किसकी हैं। देख लो भैया किस किस की कौन कौन सी कहानी है। जैसे बड़े भाई साहब, सबको पता है भैया, ठीक है। तो बड़े भाई साहब दो बैलों की कथा, इसके बाद कफन, क्रिकेट मैच, तो यहाँ पे प्रेमचंद की कहानियां हैं। अब यहाँ पर याद रखना आपको दिया गया बड़े भाई साहब, बड़े भाई साहब की बात करें तो बड़े भाई साहब की बात करें तो ये कब आते हैं? 1934 की रचना है। कब की है बेटा? 1934। अब दो बैल कब जाएंगे आपके? 1931 में जाएंगे। कब जाएंगे? दो बैलों में से एक ही रहेगा, 1931 हो गया। और क्रिकेट मैच में यहां पर क्या होता है तो भाई साहब छक्के छूटते हैं, तो 1936 हो गया। लेकिन जब कफन पूछा जाएगा तो कफन भी आपका कब माना जाता है? 1936 माना जाता है। दोनों 1936 हैं, लेकिन यहां पे कफन पहले आता है, ये बाद में आता है। अब यहां पे समझना पहले कौन सा आएगा।
दो बैलों की हाँ कथा। अब देखो इसमें दो बैलों की कथा कहां पर है भाई साहब, तो इसी में है, बाकी किसी में है ही नहीं। तो फिर यहाँ पे बड़े भाई साहब कफन और क्रिकेट मैच, तो आंसर आपका क्या हो जाएगा लाडलो, सी हो जाएगा। क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा, ठीक है। अरे कबूतरों कल तीन बजे क्लास रहेगी, ठीक है। अब यहाँ पे चुपचाप जितने भी बच्चे हैं भाई साहब व्यवस्थित क्रम में आप लोग आंसर दो, और याद रखना हाँ तीन से चार क्लास रहेगी आपकी। जो एप्लीकेशन पे मैं आपको बता दूं कि जितने भी बच्चे हैं प्रैक्टिस सेशन जो रहेगा वो आपका नोटिफिकेशन के बाद जब आपके लिए जो यहाँ पर एमसीक्यू लेकर आएंगे, केवल एप्लीकेशन पेड बच्चों के लिए रहेगा वो, ठीक है। हाँ अंतिम कहानी कफन, ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अगला दिया गया है कि प्रकाशन वर्ष के अनुसार निम्नलिखित कहानी संग्रहों का सही अनुक्रम बताइएगा। तो अब यहाँ पर पहले तो इन कहानी संग्रहों को आप छाप लो और इनके लेखक छाप लो। हंड्रेड एंड वन परसेंट यहाँ पे क्वेश्चन आएगा, इसको छाप लो बेटा सभी, इसको यहाँ पर सब लोग छाप लो पहले, क्योंकि ये क्वेश्चन आएगा, ठीक है। चलो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। हाँ बहुत बढ़िया, ठीक है, बिल्कुल बेटा। और कल से जो रात नौ बजे क्लास होने वाली है वो स्पेशल वर्ग दो, जो वर्ग दो वाले बच्चे हैं, कल से क्वेश्चन भी आपके उसी लेवल के। अब यहाँ पर सारे क्वेश्चन आपके पेपर में आए हुए हैं जो वर्ग दो वाले बच्चे हैं, समझना कि यहाँ पे प्रकाशन वर्ष के अनुसार पहले तो आपको पता होना चाहिए कि भाई साहब ये रचना किस किस की, पहले यहाँ पे ये समझ लेते हैं, क्योंकि ये आपको समझ में आ गया तो मामला आपका क्या हो जाएगा भाई साहब, क्लियर हो जाएगा। कैसे, जैसे यहाँ पे आपको दादा कामरेड दिया हुआ है, तो कामरेड का कोड दिया हुआ है, कामरेड का कोड भाई साहब किसका है, तो यहाँ पर याद रखें कब छपी थी, उन्नीस सौ तिरानवे में। कब छपी थी, उन्नीस सौ तिरानवे में। इसके बाद यहाँ पर डायन, तो डायन आपकी कब आती है भाई साहब, उन्नीस सौ अंठानवे में, भीष्म साहनी की है ये, उन्नीस सौ अंठानवे। ये किसकी रचना है भैया, भीष्म साहनी। कौन है आपके, तो भीष्म साहनी जी आएंगे। अब आपसे पूछा जाएगा शरणार्थी, तो शरणार्थी की अगर हम बात करें तो शरणार्थी किसकी, अज्ञेय जी की शरण में आएंगे उन्नीस सौ अड़तालीस में। तो यहां पर कौन आएंगे इसमें, सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय। अब बात आती है कि सर यहाँ पर आपके एक और आते परिंदे, तो परिंदे भाई साहब सबको पता है निर्मल वर्मा का यहाँ पर एक ग्रंथ माना जाता है, कहानी मानी जाती है, उन्नीस सौ साठ में लिखी गई थी। किसके द्वारा, निर्मल वर्मा के द्वारा। किसके द्वारा भैया, निर्मल वर्मा के द्वारा। तो आपको यहाँ पर ये चीजें याद करना है। अब यहाँ पर समझना कामरेड का कोड बेटा, यहाँ पर एक व्यक्ति आते संजय, इनको संजय कहा जाता है, तो यहाँ पर याद रखना संजय जी की रचना मानी जाती है। लेकिन समझना आपको यहाँ पर क्या लगाना है भाई साहब, संग्रहों का सही प्रकाशन वर्ष लगाना है। तो प्रकाशन वर्ष जब आप लोग लगाओगे तो पहले कौन सा आएगा, पहले समझ लो, तिरानवे, अंठानवे, अड़तालीस और साठ। तो यहाँ पर याद रखना पहले आएगा आपका अड़तालीस, तो अड़तालीस शरणार्थी कहाँ कहाँ है, ये रहा इधर ही है, तो आंसर ही खत्म हो गया, कहीं देखना ही नहीं है। इसलिए बोलता हूं कि आपको यहाँ पर चार पांच में से एक का डेट पता होना चाहिए या एक के बारे कभी का पता होना चाहिए, मामला आपका सीधा सीधा सेट हो जाएगा, कुछ भी नहीं करना आप लोगों को, ठीक है। <clears throat> चलो बहुत बढ़िया, एक बार वीडियो को बेटा लाइक और शेयर कर दें। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। प्रेमचंद की ईदगाह कहानी में हामिद की दादी का नाम क्या था? दादी के लिए चिमटा लेकर आए थे हामिद जी, बोला हाँ सर। तो भाई साहब हामिद की दादी का नाम क्या था, इसमें पूछा गया है सीधा सीधा। हाँ बिल्कुल भैया बहुत बढ़िया, हाँ बिल्कुल। इसमें यहां पर बाल्य अवस्था में प्रौढ़ों जैसी सोच रखने वाला जो बच्चा है, तो भाई साहब उसको दर्शाया गया है इसमें कि यहाँ पे छोटा सा बच्चा जो प्रौढ़ जैसी यहाँ पे सोच के लिए एक विवश हो जाता है। तो ये आपकी पूरी जो कहानी है वो यहाँ पर आपके हामिद की एक भाई साहब स्ट्रगल भरी कहानी है कि उसको मेले के लिए पैसे थे लेकिन चिमटा लेकर आना था। तो भाई साहब यहाँ पर अमीना, उनकी दादी का नाम क्या था लाडलो? अमीना था। क्लियर है बात यहाँ पर? चलो बहुत बढ़िया, आगे बढ़ते हैं। हाँ अमीना हामिद की दीदी थी, बहुत बढ़िया, ठीक है। <laughs> अगला प्रश्न देखना, बड़े भाई के चरित्र के मनोवैज्ञानिक विश्लेषण पर आधारित प्रेमचंद की कहानी कौन सी है? तो बड़े भाई के चरित्र के मनोवैज्ञानिक पर आधारित, तो यहां पर याद रखना कौन सी है, तो भाई साहब बड़े भाई साहब ही होगी। ये बताओ बड़े भाई के तो बड़े भाई साहब सीधा सीधा कॉमन सेंस का खेल है, इसमें तो दिमाग भी नहीं लगाना रे कबूतरों। हाँ यहां पर याद रखना इसमें आपको दिमाग नहीं लगाना है बिल्कुल बेटा, ठीक है। हाँ आगे बढ़ते हैं। अगला, प्रेमचंद के तीसरे दौर की कहानियां किस श्रेणी में आती हैं? तो भाई साहब तीसरे दौर की जो कहानियां हैं वो किसमें आती हैं? तो आपने देखा होगा यथार्थवादी, क्योंकि यहाँ पर यथार्थवादी जो चित्रण है उसमें आपका यहाँ पर आता है। तो जब भी आपसे पूछा जाएगा प्रेमचंद ने अपने प्रारंभिक दौर में क्या थे, आदर्शवादी थे, तो प्रारंभिक दौर में आदर्शवादिता का यहाँ पे आपको यहाँ पे क्या मिल जाता है भाई साहब, साक्ष्य मिल जाता है। तो पहले आदर्शवादी थे तो आदर्शवादी कहानियां लिखते थे, बाद में गांधीवादी बने तो गांधीवादी, लेकिन यहाँ पे बाद में लास्ट में क्या हो गए, यथार्थवादी हो गए। तो भाई साहब आदर्शवादी, गांधीवादी, यथार्थवादी, लेकिन तीसरा दौर पूछा है तो क्या हो जाएगा आपका, यथार्थवादी हो जाएगा लाडलो, क्या हो जाएगा, यथार्थवादी हो जाएगा। क्लियर है बात? सब लोगों का गलत आया। यथार्थ उन्मुख आदर्शवाद ये यहाँ पे आपका गोदान में मिल जाता, बाकी कहीं नहीं मिलता आपको, ठीक है। अगला ये रहा आपका अगला प्रश्न के भैया ये बताइएगा कि गुलेरी जी की कौन सी कहानी को कहानी कला की दृष्टि में उत्कृष्ट माना जाता है? तो कहानी कला की दृष्टि में उत्कृष्ट कौन सी कहानी है आपको यहां पर ये बताना है। मैंने आपसे यहां पर पहले ही कहा था कि जब यहां पर गुलेरी जी की बात आती है तो गुलेरी जी की अगर हम बात करें तो एक ही इनकी श्रेष्ठ रचना आती है, कौन सी भाई साहब? उसने कहा था। कौन सी आती है लाड लो? उसने कहा था, ये यहाँ पर इनकी एक कहानी आती है जिसे यहाँ पर हिंदी की श्रेष्ठ कहानी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? तो हिंदी की सर्वश्रेष्ठ कहानी कौन सी है भाई साहब? तो याद रखना हिंदी की सर्वश्रेष्ठ जो कहानी है वो आपकी कौन सी है? उसने कहा था। किसकी है? चंद्रदत्त शर्मा गुलेरी जी की यहाँ पर रचना मानी जाती है। इस कहानी का जो प्रकाशन होता है वो कब होता है? 1915 में। अगर डेट पूछ ली जाए तो यहाँ पे 1915 में होता है। सरस्वती पत्रिका में यहाँ पे इसका प्रकाशन हुआ था। बिल्कुल हाँ, प्रथम विश्व युद्ध की पृष्ठभूमि पर लिखी गई यहाँ पे उसने कहा था, ये रचना इनकी मोस्ट इंपोर्टेंट है। हाँ बिल्कुल भैया, तो आंसर आपका सीधा सीधा क्या हो जाएगा इसमें? उसने कहा था। क्लियर है बात? चलो भैया आगे बढ़ते हैं। हाँ लहना सिंह की बिल्कुल बेटा मैंने आपको सुना दी पहली कहानी। इनमें से कौन सी कहानी प्रेमचंद की नहीं है? अब कौन सी कहानी है जो प्रेमचंद की नहीं है? आकाशदीप, पूस की रात, घास वाली और यहाँ पे गुल्ली डंडा। इस क्वेश्चन का आंसर सबका आना चाहिए। <laughs> ठीक है, प्रेमचंद की नहीं है। ठीक है, देखो यहां पर आप सबको पता होगा, अगर आप लोगों ने छायावाद पढ़ा होगा तो यहाँ पे गुल्ली डंडा, घास वाली, पूस की रात, बड़े घर की बेटी, ये यहाँ पे सब किसकी मानी जाती हैं? तो आपको यहाँ पे सीधा सीधा याद रखना, जब भी आपसे पूछा जाएगा तो आप यहाँ पे उत्तर दे सकते हो कि भाई साहब आकाशदीप नहीं है। आकाशदीप किसकी है लाड लो? जयशंकर प्रसाद की रचना है। किसकी है? जयशंकर प्रसाद की यहाँ पर रचना है। तो कौन सी नहीं होगा? तो आंसर आपका आएगा ए। क्या आएगा लाड लो? ए आएगा। क्लियर है बात? आगे बढ़ते हैं, प्रैक्टिस सेशन है बेटा, जल्दी जल्दी आंसर लगाते जाओ। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। ये लो भैया, धीशु और माधव प्रेमचंद की किस कहानी के पात्र? अभी मैंने आपको बताया था कि जब आपसे घीसू पूछा जाएगा या कोई भी पूछा जाएगा तो यहाँ पर किसमें आते हैं? कफन में आते हैं। किसमें आते हैं? कफन में आते हैं। तो आंसर आपका क्या हो जाएगा? ए हो जाएगा। क्या हो जाएगा लाडलो? ए हो जाएगा। क्लियर है बात? ये तो सिंपल था, अभी बता दिया था। अगला देखना, अगला दिया है कि आत्मकथा में लेखक अपने जीवन की प्राय अधोपांत कहानी लिखता है और यहाँ पे आत्म संस्मरण में जीवन के एक सीमित खंड के संस्करण लिखता है। यह कथन किसका है? तो ये तो भाई साहब कथन वाली बात हो गई, और कथन वाली जब बात होती है तो यहाँ पर याद रखना ये जो कथन है आपका सबसे अलग है, डॉक्टर दशरथ ओझा जी का है। किसका है लाडलो? दशरथ ओझा जी का है। आप इसका पहले स्क्रीनशॉट ले लें। बिल्कुल भैया कि यहाँ पे आत्मकथा में लेखक अपने जीवन के प्राय अधोपांत कहानी लिखता है और संस्मरण में जीवन का एक सीमित खंड के संस्मरण लिखता है। तो ये कथन यहाँ पे किसका है? दशरथ ओझा जी का है। अगला देखना यहाँ पे, आत्मकथा लेखन में सर्वाधिक प्रसिद्धि मिली है। तो आत्मकथा के लेखन में ऐसा कौन सा कवि है जिसको सर्वाधिक प्रसिद्धि मिली है? इस क्वेश्चन को यहाँ पे समझ लो पहले। तो आत्मकथा में यहाँ पर सर्वाधिक प्रसिद्धि यहाँ पे किसको प्राप्त हुई है? तो मैं यहाँ पे आपको बता दूं कि आत्मकथा लेखन में सर्वाधिक प्रसिद्धि महात्मा गांधी को ही मिली है, क्योंकि यहाँ पर याद रखना जो महात्मा गांधी जी हैं उनको यहाँ पे क्या मिली है? सर्वाधिक प्रसिद्धि मिली है। क्लियर है बात यहाँ पर? हाँ, सत्य के साथ मेरे प्रयोग गांधी जी की आत्मकथा है बेटा। किसकी है? गांधी जी की आत्मकथा है। ठीक है, हाँ।
चलो बहुत बढ़िया, सत्य के साथ मेरे प्रयोग, तो सर्वाधिक प्रसिद्धि इन्हीं को मिली थी। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अपनी खबर किसकी आत्मकथा है? तो यहाँ पे आपसे पूछा गया अपनी खबर किसकी आत्मकथा है, तो अपनी खबर की बात करें तो पहले यहाँ पे याद रखना, जो अपनी खबर किसको रहती है भाई साहब, जो बेचैन रहता है, अपनी खबर उसी को होगी जो बेचैन होगा। और बेचैन एक ही था जो 1960 में लिखी गई रचना थी। 1960 में किसके द्वारा? पांडे बेचैन शर्मा उग्र। आपकी खबर जिसको है मतलब वो व्यक्ति बेचैन है। क्लियर है बात यहां पर? चलो बहुत बढ़िया। हाँ, हंसराज शिवपूजन सहाय, बेटा यहाँ पे अगर हम बात करें शिवपूजन सहाय की, तो शिवपूजन सहाय की आती है मेरा जीवन। यहां पर इनकी एक आत्मकथा आती है लाडलो, कौन सा? मेरा जीवन, इसको आप लोग लिख लेना। तो मेरा जीवन किसके? शिवपूजन सहाय की। यहाँ पे क्या मानी जाती है? आत्मकथा। हंसराज रहबर, तो हंसराज रहबर की अगर हम बात करें तो हंसराज रहबर ने भी यहाँ पर एक आत्मकथा लिखी थी मेरे सात जन्म। तो यहाँ पर याद रखना इन्होंने कौन सी लिखी थी लाडलो? मेरे सात जन्म। ये किसकी? हंसराज रहबर की। डॉक्टर देवराज उपाध्याय की अगर हम बात करते हैं तो देवराज उपाध्याय बचपन के दो दिन, कौन सी आती है भाई साहब इनकी? तो याद रखना इनकी आती है बचपन के दो दिन। कौन सी रचना आती है, कौन सी आत्मकथा है? बचपन के दो दिन आती है इनकी। कौन सी रचना आती है भैया? बचपन के दो दिन इनकी आत्मकथा मानी जाती है। बात आती है सर पांडे बेचन शर्मा उग्र, तो अपनी खबर है, तो आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा? डी हो जाएगा। क्या हो जाएगा? डी हो जाएगा। क्लियर है बात? ठीक है, चलो एक बार बेटा वीडियो को लाइक और शेयर कर दो आप लोग। अगला देखना, निम्न में से कौन सा सही सुमेलित है और कौन सा नहीं है। तो मुद्दे की बात यहां फिर फंस गई। अपने अपने पिंजरे, जूठन, जूठन तो सबको पता है, अपनी धरती अपने लोग और बसेरे से दूर, ये सारी रचनाएं आप लोग छाप लो बेटा। हाँ, हंड्रेड एंड वन परसेंट प्रश्न मिल जाएगा। <laughs> हाँ बिल्कुल बेटा, हाँ थोड़े कठिन प्रश्न तभी तो मजा आएगा। देखो जहां चीजें कठिन होती है ना वहीं मजा आता है। ठीक है, कौन सा सही है कौन सा गलत है पहले देख लेते हैं भाई साहब सही कौन सा है। देखो बसेरे से दूर की बात करें तो बसेरे से दूर यहां पे किसका है बेटा? हरिवंश राय बच्चन की रचना है। किसकी है? तो हरिवंश राय बच्चन की रचना है। किसकी है? हरिवंश राय बच्चन। तो भाई साहब ये तो सबको पता है। और याद रखना अपनी धरती अपने लोग, तो ये रामविलास शर्मा की बिल्कुल सही रचना है। क्या है बेटा? ये बिल्कुल सही रचना मानी जाती है। इसके बाद जूठन, तो भाई साहब जूठन किसकी है? ओम प्रकाश वाल्मीकि जी की रचना है। किसकी है लाड लो ये? ओम प्रकाश वाल्मीकि जी की रचना है। किसकी लाडलो? ओम प्रकाश वाल्मीकि जी। और अपने अपने पिंजरे सबको पता है मोहनदास नैमिसराय की रचना है। किसकी लाडलो? तो याद रखना ये मोहनदास नैमिसराय की रचना है। किसकी लाडलो? नैमिसराय की रचना है। तो जब भी आपसे पूछा जाएगा अपने अपने पिंजरे मोहनदास नैमिसराय की, जूठन ओम प्रकाश वाल्मीकि जी की है, अपनी धरती अपने लोग यहाँ पे रामविलास शर्मा जी की है, बसेरे से दूर यहाँ पे किसकी है? हरिवंश राय बच्चन की है। तो आंसर आपका क्या हो जाएगा भाई साहब? सी हो जाएगा, बाकी सब गलत हैं, क्योंकि यहाँ पे वृंदावन लाल वर्मा नहीं होगा, यहाँ ये नहीं होंगे, यहाँ पर ये नहीं होंगे, उल्टा दे दिया आप लोगों को, केवल सही एक ही है, कौन सा है? सी। हाँ छाप लो भैया आप लोग। हाँ ठीक है, चलो। नीड़ का निर्माण फिर फिर, बेटा ये हरिवंश राय बच्चन की है, नीड़ का निर्माण फिर फिर। <clears throat> तो यहां पर क्या भूलूं क्या याद करूं, ये इन्हीं की आत्मकथाएं मानी जाती हैं। आगे बढ़ते हैं, इनमें से कौन सी रचना आत्मकथा है? तो आपको यहां पर बताना है कौन सी रचना आत्मकथा है। बचपन, ठेले पर हिमालय, निंदारस, आखिरी चट्टान। तो इस क्वेश्चन को आप लोग उत्तर दीजिएगा क्योंकि बेहतरीन प्रश्न है और ऐसे प्रश्न सबसे कठिन होते हैं। मैं आपको बता दूं ये प्रश्न क्यों कठिन है, क्योंकि इसमें यह पूछा है आत्मकथा कौन सी है, तो हमको पता होना चाहिए कौन सी आत्मकथा है। ठीक है, देखो ठेले पर हिमालय यहाँ पर किसकी रचना है भाई साहब? धर्मवीर भारती की, जो पता है पहले उसको लिख लो। तो धर्मवीर भारती की रचना है और यहाँ पर ये क्या है लाडलो? ये निबंध है। क्या है आपका? ये निबंध शैली की रचना है। इसके बाद यहाँ पर आपसे पूछा जाएगा निंदारस, तो निंदारस यहाँ पे हरिशंकर परसाई जी का यहाँ पे एक व्यंग्यात्मक निबंध माना जाता है। ये किसका है भाई साहब? तो हरिशंकर परसाई जी का है। किसका है? हरिशंकर, हरिशंकर परसाई जी की यहाँ पर रचना मानी जाती है। ये यहाँ पर एक व्यंग्य निबंध है। कौन सा है लाडलो? एक व्यंग्य निबंध है आपका, तो ये भी खत्म हो गया। और आखिरी चट्टान सबको पता है भाई साहब, मोहन राकेश के यात्रा वृत्तांत है। ये कौन सा है? तो ये किसकी रचना है आपकी? मोहन राकेश की रचना है। किसकी लाडलो? मोहन राकेश की रचना है। और ये आपका यात्रा वृत्तांत है। क्या है आपका? यात्रा वृत्तांत है। तो आपको तनाव लेने की आवश्यकता नहीं है। अब बचा यहाँ पर क्या आपका? बचपन। तो बचपन बचा है तो तुम लोग भी बचपन में पहुंच जाओ भाई साहब। अब जैसे ही बचपन में गए तो बचपन यहाँ पर क्या है? एक अपने आप में आत्मकथा है। चलो भाई साहब आंसर क्या हो जाएगा? ए। ठीक है, देखो आपको अगर इस तरीके से चीजें पता है तो फिर कभी क्वेश्चन गलत नहीं होगा। ठीक है, हाँ इसकी पीडीएफ आपको मिल जाएगी बेटा, इसकी पीडीएफ, हाँ आज की पीडीएफ मिल जाएगी, डेली तो नहीं मिलेगी खैर, क्योंकि कुछ बच्चे आज लेट आए हैं, तो इसकी पीडीएफ TANDAV CLASSES के बिल्कुल यहाँ पर टेलीग्राम चैनल पे आपको मिल जाएगी। जो नए बच्चे चैनल को सब्सक्राइब कर लें बिल्कुल भैया, ठीक है।
हाँ अच्छा फोटो खींचना है, लो भैया ले लो, चलो सब लोग फोटो खींच लो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। <laughs> हो गया, चलो ठीक है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं बेटा, एमसीक्यू वाली किताब मिल जाएगी। हाँ अच्छा, बचपन, मेरा बचपन, ठीक है, हाँ लिख दो यहाँ पे, एक रचना आती है मेरा बचपन। चलो बताइएगा मेरा बचपन किसकी रचना है? हाँ मेरा बचपन यहाँ पे किसकी रचना है बताइएगा। ठीक है। <laughs> हाँ मेरा बचपन, जल्दी से जल्दी कमेंट करके बताओ आप लोग। मेरा बचपन, हाँ विवेकानंद जी, ठीक है, सुभद्रा कुमारी चौहान, महादेवी वर्मा, ठीक है, महादेवी जी। चलो बार बार आती है मुझे बचपन की याद, सुभद्रा कुमारी चौहान, ठीक है, लेकिन मेरा बचपन स्वामी विवेकानंद जी की है बेटा। हाँ ये आत्मकथा उनकी मानी जाती है। अब आगे बढ़ो आप लोग, हो गया तुम लोगों का टेस्ट। देखो इधर आत्मनिरीक्षण किसकी आत्मकथा है, अब इसको ना बताओ ना तो फिर यहाँ पे मामला आपका क्लियर है कि भाई साहब आप लोग पढ़ाई वढ़ाई नहीं कर रहे हो, केवल टाइम पास कर रहे हो, <clears throat> क्योंकि आत्मनिरीक्षण यहाँ पे आपको पता होना चाहिए और जितने कवि हैं इन सब की आपको यहाँ पे आत्मकथा पता होना चाहिए। एक एक करके हम सारी चीजों को क्लियर करेंगे। पहले आंसर बताओ, जितने बच्चे आंसर बताओ। जैसे हम बात करें वृंदावन लाल वर्मा की, तो वृंदावन लाल वर्मा की यहाँ पे आती है अपनी कहानी। कौन सी आती है लो, इन्होंने एक अपनी खुद की कहानी लिखी थी, तो अपनी कहानी जो आत्मकथा है वो किसकी है? वृंदावन लाल यहाँ पर बर्मा शर्मा जी लिखा है तो इसको बर्मा जी कर लो भैया। अब यहाँ पे आते हैं सेठ गोविंद दास, तो सेठ गोविंद दास की तो भाई साहब कौन सी? आत्मनिरीक्षण। कौन सी लाड़ लो? आत्मनिरीक्षण यहाँ पे किसकी मानी जाती है? सेठ गोविंद दास की। कब लिखी गई थी? इसकी डेट भी याद कर लो, उन्नीस सौ अट्ठावन में। कब लिखी गई थी लाड़ लो? उन्नीस सौ अट्ठावन में। अपनी कहानी कब लिखी गई थी? नाइनटीन सेवेंटी में। अब बात आती है आचार्य चतुरसेन, तो भाई साहब आचार्य चतुरसेन शास्त्री की बात करें तो यहाँ पे इन्होंने लिखा था यादों की परछाई। कौन सा लिखा था लाड़ लो? तो याद रखना यादों की परछाई। कौन सा लिखा था इन्होंने? यादों की परछाई लिखा था। अब आप लोग बोलोगे सर यहाँ पर जो यादों की परछाई है वो यहाँ पर इनके द्वारा कब लिखा गया था? तो उन्नीस सौ छप्पन में लिखा गया था। कब लिखा गया था? उन्नीस सौ छप्पन में आत्मकथा। और वियोगी हरि को कौन नहीं जानता, मेरा जीवन प्रवाह। तो भाई साहब मेरा जीवन प्रवाह इनके द्वारा लिखा गया था, आत्मकथा थी मेरा जीवन प्रवाह। तो मेरा जीवन प्रवाह अगर हम यहाँ पे बात करें तो मेरा जीवन प्रवाह किसकी रचना है, किसकी आत्मकथा है? तो वियोगी हरि की आत्मकथा है। कब लिखी गई थी? तो उन्नीस सौ अड़तालीस में लाड़ लो। कब लिखी गई थी? उन्नीस सौ अड़तालीस में। देखो वियोगी हरि जाएंगे, वियोगी बोला हम तो वियोगी हो गए भैया, जीवन का प्रवाह चल रहा है, ठीक है। अब यहाँ पे चतुरसेन शास्त्री आएंगे, चतुर आएंगे तो वो यहाँ पे यादों की परछाई लाएंगे, सेठ हैं तो वो यहाँ पे खुद पे ही निरीक्षण करेंगे, और वृंदावन में जाओगे तो अपनी कहानी सुनाओगे। तो भाई साहब ये सारी की सारी आपको मैं लिखा दी है। इसका आंसर क्या हो जाएगा आपका? सी हो जाएगा। मामला समझ में आया? जी सर। आगे बढ़ो अब कबूतरों। देखना यहां दिया हुआ है कि चार खंडों में प्रकाशित बच्चन की आत्मकथा का प्रथम खंड कौन सा है? अब पहले तो ये पता होना चाहिए चार खंड में जो यहां पर आपकी विभाजित है उसमें से यहां पर पहला खंड कौन सा है बताइएगा। ठीक है, हाँ क्वेश्चन तो ये भी दमदार है, पहले समझ लें। अब देखो यहां पर हम बात करते हैं हरिवंश राय बच्चन की, तो हरिवंश राय बच्चन की जब बात होती है तो यहाँ पर चार खंडों में क्या होता है भैया, प्रकाशित इनकी रचना है। तो प्रकाशित आत्मकथा है। अब इसमें क्या आती है, क्या भूलूं क्या याद करूं, सबको पता है। नीड़ का निर्माण, फिर फिर यहां पर एक और आती है बसेरे से दूर, फिर आती है दस द्वार से सोपान तक। तो भाई साहब इसमें दस द्वार से सोपान तक, क्या भूलूं क्या याद करूं, नीड़ का निर्माण, फिर और बसेरे से दूर। तो इसमें प्रथम पूछा गया है, तो पहले यहाँ पर डेट हम देख लेते हैं कब कौन सा था। तो डेट जब आपको पता होगी तो मामला क्या हो जाएगा भाई साहब, क्लियर हो जाएगा। तो पहले आती है क्या भूलूं क्या याद करूं, फिर आती है नीड़ का निर्माण, फिर सत्तर में, उनहत्तर के बाद सत्तर, इसके बाद यहां पर एक कब आती है उन्नीस सौ अठहत्तर में, और एक कब आती है उन्नीस सौ पिचासी में आती है। कब आती है उन्नीस सौ पिचासी में, समझना। तो जब भी आपसे पूछा जाएगा क्या भूलूं क्या याद करूं, उन्नीस सौ उनहत्तर में नीड़ का निर्माण, फिर सत्तर में एक साल बाद, आठ साल बाद कहां जाएंगे, बसेरे से दूर जाएंगे, और जब यहां पर आएंगे और भाई साहब दस द्वार से सोपान तक, तो वो कब जाएंगे, अपन पिचासी में जाएंगे। पहले कौन सा है, तो यहाँ पे क्या भूलूं क्या याद करूं, तो आंसर क्या हो जाएगा आपका, यही हो जाएगा। क्लियर है बात, आंसर सी। अगला देखना भैया, स्क्रीनशॉट ले लो आप लोग।
अगला देखना, अगला आपको दिया हुआ है कि गलत युग्म कौन सा है। अब आपको गलत युग्म बताना है तो बाबूजी नागार्जुन जिन्होंने जीवन जीना, यहाँ पर मैथिलीशरण गुप्त का आवारा मसीहा शरद चंद्र का है, अग्नि सेतु यहाँ पर नजरुल इस्लाम का है। तो भाई साहब अब ये क्वेश्चन थोड़ा टफ है क्योंकि सारे के सारे यहाँ पे क्या है, नवीन है। पहले यहाँ पे समझ लेते हैं कि भाई साहब इसमें पूछा क्या है, कौन सा गलत है। तो बाबूजी की बात करें तो भाई साहब बाबूजी कौन है? हाँ ठीक है, हाँ हाँ देखो यहाँ पर याद रखना, बिल्कुल समझना। देखो जो बाबूजी है, अब बाबूजी की बात करें तो नागार्जुन हो गया, आवारा मसीहा शरद चंद्र हो गया आपका। वैसे यहाँ पर ये विष्णु प्रभाकर के द्वारा लिखी गई है, किसके द्वारा ला लो, विष्णु प्रभाकर के द्वारा। अग्नि सेतु यहाँ पर किसके द्वारा लिखी गई है, विष्णु चंद्र के द्वारा। लेकिन यहाँ पर याद रखना ये नजरुल इस्लाम, तो ये भी आपका सही है। अब बात है जिन्होंने जीना, अब यहाँ पे जिन्होंने जीना जीन जाना, अब जिन्होंने जीना जाना भाई साहब ये किसका है, तो जगदीश चंद्र माथुर का है। ये किसका है, तो जगदीश चंद्र माथुर का है। किसका है, जगदीश चंद्र माथुर। ठीक है, यही गलत है, बाकी सब ठीक है आपके। आंसर बी हो जाएगा, सिंपल सा था ये तो। हाँ चलो अगला प्रश्न इसी से संबंधित है। तो जिन्होंने जीना जाना क्या हो जाएगा, जगदीश चंद्र माथुर हो जाएगा। तो यहाँ तो टेंशन वाली बात ही नहीं है, ठीक है। ये यहाँ पर एक जीवनी है, क्या है लाड लो, एक जीवनी मानी जाती है, ठीक है। हाँ बिल्कुल भैया, एक जीवनी है, किसकी है, जगदीश चंद्र माथुर की। अगला प्रश्न थोड़ा समझना, निराला के जीवन पर तीन खंडों में यहाँ पे जीवनी लिखने वाले रचनाकार कौन थे? तो निराला के जीवन पर यहाँ पे तीन खंडों में जीवनी लिखने वाले यहाँ पे जो आपके लेखक थे वो कौन थे, तो आपको यहाँ पर बताना है। डॉक्टर नागेंद्र थे, जगदीश चंद्र माथुर थे, दूधनाथ सिंह थे, रामविलास शर्मा जी थे। बताइएगा। आवारा मसीहा विष्णु प्रभाकर जी। हाँ, ठीक है, देख लो यहाँ पर आपसे जब भी पूछा जाएगा तो निराला के जीवन पर यहाँ पर बिल्कुल इनके जीवन पर जो लिखने वाले यहाँ पर क्या थे भाई साहब के तीन, तो यहाँ पे तीन खंडों में जीवनी लिखने वाले एक ही व्यक्ति थे जिनका नाम क्या था आपका, रामविलास शर्मा। कौन थे आपके, रामविलास शर्मा जी थे। आप लोगों ने यहाँ पे देखा होगा। तो यहाँ पर इनकी निराला के जीवन से संबंधित बहुत सारी रचनाएं भी हैं, बहुत सारी यहाँ पर जीवनियां हैं। जैसे आपने सुना होगा रामविलास शर्मा का के भाई साहब निराला की साहित्य साधना आप लोगों ने सुना होगा। तो निराला की साहित्य साधना फर्स्ट, सेकंड और थर्ड, उनहत्तर, बहत्तर और छिहत्तर। कब लिखा था? उनहत्तर, बहत्तर और छिहत्तर। तो निराला की साहित्य साधना को तीन खंडों में किसने? रामविलास शर्मा ने। क्लियर है बात भैया? चलो हो गया।
जितने भी बच्चे हैं भैया, बिल्कुल यहाँ पर आपके लिए एक कल सौगात आने वाली है सेट एग्ज़ाम के जो भी बच्चे हैं जिनको यहाँ पर सेट एग्ज़ाम देना है, कल यहाँ पर महाधमाका उनके लिए बेटा बिल्कुल नॉमिनल फ़ीस में एक बैच ला रहा हूँ। हाँ तो याद रखना आप लोगों को कुछ नहीं करना है। अब ये बैच केवल यहाँ पर मैं खुद ला रहा हूँ। क्यों? क्योंकि बहुत सारे बच्चे डिमांड कर रहे हैं कि सर सेट का जो बैच है, हमारा पुराना बैच अभी चल रहा है, सेट का सिलेबस बहुत बड़ा है, याद रखना आपको पढ़ना पड़ेगा उसके लिए। तो कल आपके लिए ऑफर है और ये ऑफर केवल और केवल आपका दो दिन रहने वाला है, लेकिन वो ऑफर कल आपको बताया जाएगा क्या रहने वाला है। सबसे कम फीस में आपको सेट का जो कोर्स है बेटा वो आपको मिलने वाला है। एग्जाम जब भी होगा आप लोग क्वालिफाई करें। और असिस्टेंट प्रोफेसर की सबसे ज्यादा भर्तियां आने वाली हैं, तो असिस्टेंट प्रोफेसर इस बार आप लोग अपना सपना साकार कर ले बनने का, ठीक है। चलो मैं इसकी पीडीएफ डाल देता हूं बेटा, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही। आपको सेशन अच्छा लगा होगा तो बिल्कुल यहाँ पे वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें, और जो नए बच्चे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। बाकी यहाँ पर कल से आपका एक नया टॉपिक आने वाला है, हो सकता है उसमें या तो काव्य शास्त्र आएगा या फिर आपका यहाँ पर बिल्कुल व्याकरण या शब्द शक्ति आने वाली है, ठीक है। चलो बिल्कुल सब दे सकते हैं। और एप्लीकेशन वाले जो बच्चे हैं बिल्कुल यहाँ पे कल तीन बज के पांच मिनट से क्लास आपकी स्टार्ट होगी कल से, ठीक है। हाँ, सीटेट का भी बैच बेटा आने वाला है जी। तो आज का सेशन आपको कैसा लगा बिल्कुल यहाँ पे कमेंट करके जरूर बताएं। और बाकी यहाँ पर एक और चीज याद रखना, जो वर्ग दो वाले बच्चे हैं बिल्कुल अब समय नहीं बचा है आप लोगों के पास, तैयारी थोड़ी अच्छी से कर दें। आप लोग अच्छी तैयारी करोगे तो सिलेक्शन होगा, क्योंकि आपको पता है वर्ग एक का कट ऑफ जो गया है पिचासी चौरासी पिचासी छियासी तक, तो आपका कट ऑफ भी हो सकता है इससे एक दो नंबर इंक्रीज ही होगा। तो पढ़ाई आपको किस लेवल की करना है ये आप जानते हो, ठीक है। ये काव्य शास्त्र पढ़ा दीजिए, ठीक है भैया, काव्य शास्त्र पढ़ा देंगे, ठीक है। चलो तो हो सकता है कल से काव्य शास्त्र का थ्योरी पढ़ना है कि एमसीक्यू, ये कमेंट में मुझे जरूर बताएं बाद में। आज के लिए इतना ही। चैनल को सब्सक्राइब कर ले बेटा, सारे कोर्सेज TANDAV CLASSES के एप्लीकेशन पर अवेलेबल है। महिला सुपरवाइजर का बैच, वर्ग तीन का बैच और वर्ग दो के सारे बैचेस अवेलेबल हैं TANDAV CLASSES के एप्लीकेशन पर, ठीक है। और ऑफलाइन बिल्कुल ग्वालियर ब्रांच पर आपको पता है कि ऑफर चल रहा है अभी, हाँ बिल्कुल रंग पंचमी तक ये ऑफर रहने वाला है, तो ऑफलाइन आप अपना रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं। आज के लिए इतना ही। तो बोलिए भारत माता की जय।